हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल pharma MCQ में। देखिए, हमने वन लाइन की सीरीज़ स्टार्ट करी हुई है, बहुत से पार्ट मैंने इसके अपलोड कर दिए हैं, तो इसी को आगे कंटिन्यू करते हैं। अभी आपका गुजरात का फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम होना है आठ मई को, तो उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इसके लिए मैंने जो गुजरात का फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम है उसकी सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है, तो आप उसको फॉलो कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसमें M C Qs, one liner questions और जो इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं वो सब डिस्कस किए हुए हैं। ओके, तो उसको आप फॉलो कीजिए। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखे हैं तो वीडियोस देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं ये। और स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले देखिए, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनको नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। देखिए, स्टार्ट करते हैं। Phenothiazine derivative anti arrhythmic drug of class one C, ठीक है, class one C anti arrhythmic drug है। और जो ये ड्रग है ये क्या है, फिनोथायाजीन डेरिवेटिव है, ये आपकी है मॉरिसिजीन हो जाएगा। नेक्स्ट है वॉरफेरिन जो होता है, वॉरफेरिन किस में आता है, ओरल एंटीकोएगुलेंट्स में आप लोग पढ़ते हैं warfarin. Warfarin bind to which plasma protein, कौन सी प्लाज्मा प्रोटीन से बाइंड होता है, तो ह्यूमन सीरम एल्ब्यूमिन से बाइंड होता है। नेक्स्ट है chicken pox is caused by, देखिए चिकन पॉक्स जो होती है वायरल डिजीज होती है, तो इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है, वो वायरस होता है। Chicken pox is caused by virus. Okay, आपको ऐसे ऑप्शंस में मिलेंगे, बैक्टीरियल है, वायरल है, तो आपको पता होना चाहिए कौन सी डिजीज बैक्टीरियल डिजीज है, कौन सी डिजीज वायरल डिजीज है। ओके, नेक्स्ट है Young's rule is use to determine paediatric dose. देखिए यंग्स रूल जो होता है डोज कैलकुलेशंस के लिए आप लोग जब पढ़ते हैं उसमें आप यंग्स रूल पढ़ते हैं तो किस पे बेस्ड होता है, वो एज के ऊपर बेस्ड होता है। ओके, नेक्स्ट है in chloride limit test the reagent added for precipitation. इस क्लोराइड के लिमिट टेस्ट में जो रिएजेंट होता है वो आपका होता है silver nitrate A G N O three होता है। नेक्स्ट है first I P was published in, सभी को पता है नाइनटीन फिफ्टी फाइव है। नेक्स्ट है minimum training hours required for pharmacy registration के लिए फाइव हंड्रेड आवर्स होते हैं। नेक्स्ट है इनहेलेशन एनेस्थेटिक में आपका हेलोथेन आ जाएगा, सिंपल क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन है। Next है pharmacognosy is also known as study of crude drug, ठीक है, pharmacognosy is known as study of crude drug. Next in suspension, suspension में पार्टिकल साइज कितना होता है, ध्यान से देखिए, सस्पेंशन में पार्टिकल साइज जो होता है पॉइंट फाइव टू फाइव माइक्रोन होता है। Next vision condition in which only close object can be seen clearly is, ठीक है, ऐसा जो, जो विजन कंडीशन है जिसमें क्या होता है only close object can be seen clearly, से केवल जो पास की चीज़ें होती है ना वो ही साफ दिखाई देती है, दूर की नहीं दिखाई देती, वो आपका मायोपिया होता है। Next cortisone is a, cortisone क्या है, एक हार्मोन है। जैसे लाफिंग गैस जो आपका लाफिंग गैस में पड़ता है नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ आता है। Iodine is a component of thyroid hormone का कंपोनेंट होता है आयोडीन। जैसे chemical name of aspirin, aspirin जो होता है एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड होता है एस्प्रिन। नेक्स्ट है eighteen fifty five the term pharmacognosy was used for the first time by dash in work title Analecta Pharmacognostica, ठीक है, तो एटीन फिफ्टीन में जो फार्माकोग्नोसी की जो टर्म है उसको सबसे पहले यूज़ किया था किसमें एनाफाइलेक्टा फार्माकोग्नोस्टिका जो एक ये है बुक है, इसमें किसने यूज़ किया? सी ए सिडलर ने यूज़ किया था। ओके, नेक्स्ट है unit of radioactivity is curie. Radioactivity की यूनिट होती है क्यूरी होती है। Next which polymer is widely use in film coating of tablets. Tablets की फिल्म कोटिंग में hydroxy propyl methyl cellulose use करेंगे। नेक्स्ट है agonist combined with receptor to produce pharmacological action. ठीक है, एगोनिस्ट जो होते हैं रिसेप्टर से कंबाइन होते हैं तो क्या प्रोड्यूस होता है? फार्माकोलॉजिकल एक्शन प्रोड्यूस होता है। मास्टर ग्लैंड कौन से होते हैं? पिट्यूटरी जो होती है इसको क्या बोलते हैं? मास्टर एंडोक्राइन ग्लैंड बोलते हैं पिट्यूटरी को। जैसे protein is made up of, देखिए प्रोटीन्स जो होते हैं किसके बने होते हैं? अमीनो एसिड्स के बने होते हैं। नेक्स्ट स्पाइनल कॉलम में कितनी वर्टिब्री? थर्टी थ्री वर्टिब्री होती है स्पाइनल कॉलम में। Next father of medicine, medicine के फादर है Hippocrates. Next pregnancy test kit detect, जो प्रेगनेंसी टेस्ट किट होती है क्या डिटेक्ट करती है? H C G, human chorionic gonadotropin. Okay, next है catgut is made from intestine of sheep, sheep के इंटेस्टाइन से बनी होती है कैटगट। ओके, नेक्स्ट है which anticoagulant is used for blood sugar estimation. Blood sugar estimation के लिए जो एंटीकोएगुलेंट यूज करते हैं वो आपका potassium oxalate and sodium fluoride हो जाएगा। नेक्स्ट है antidote use in cyanide poisoning, सभी को पता है sodium nitrate and sodium thiosulphate. Next है barium meal is barium sulphate, जो रेडियो ओपेक कंपाउंड होता है इसको यूज करती है in the x-ray examination of G I T. Okay, next है पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म चिकन पॉक्स, अभी हमने देखा था वायरल डिजीज है, इसका एक पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म एक वायरस है, वेरिसेला जूस्टर वायरस है। ओके, नेक्स्ट है emulsion service type of dosage form, तो बाईफेजिक लिक्विड डोज फॉर्म में आती हैं, इमल्शन एंड सस्पेंशन आते हैं। नेक्स्ट है जनरल टेस्ट और आइडेंटिफाई कार्बोहाइड्रेट्स के लिए मॉलिस टेस्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ruthenium red is use to detect, तो ये किसके लिए होता है? म्यूसिलेजेस के लिए होता है। रुथेनियम रेड जो होता है किसके डिटेक्शन के लिए यूज करता है? म्यूसिलेज के लिए। जैसे drug use in treatment of gout के लिए कोल्चिकम, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है। नेक्स्ट है drug which is use in bronchography, bronchography में प्रोपाइल आयोडोन यूज करते हैं। नेक्स्ट है पाबा जो होता है पैरा अमीनो बेंजोइक एसिड होता है पाबा। नेफाजोलिन यूज करते हैं किसमें? नेजल डिकंजेशन के लिए यूज करते हैं नेफाजोलिन। डेफिशिएंसी ऑफ कॉपर की डेफिशिएंसी से विल्सन डिजीज हो जाता है। Beta oxidation of fatty acids जो होता है इसमें क्या होता है? Breakdown of fatty acid, और ये कहाँ पर होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ऐसे क्वेश्चन आता है beta oxidation of fatty acid take place in, तो ये कहाँ पर होती है प्रोसेस? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ग्लाइकोलिसिस जो आप साइटोप्लाज्म में पढ़ते हैं तो बीटा ऑक्सीडेशन जो फैटी एसिड्स का होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, और बीटा ऑक्सीडेशन में क्या होता है? ब्रेकडाउन होता है फैटी एसिड्स का। जैसे brine is concentrated solution of N A C L का कंसनट्रेटेड सोल्यूशन जो होता है उसको ब्राइन बोलते हैं। जैसे pyridoxine is administered with isoniazid, देखिए आइसोनियाजिड जो एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग में आप लोग पढ़ते हैं, first line anti tubercular drug में आपका आइसोनियाजिड होता है, तो इसके साथ विटामिन बी सिक्स देते हैं जिसको पायरिडॉक्सिन बोलते हैं। क्यों देते हैं? क्योंकि आइसोनियाजिड जब देते हैं तो विटामिन बी सिक्स की डेफिशिएंसी हो जाती है, उसकी वजह से पेरिफेरल न्यूरोपैथी हो जाती है, इसीलिए इसको मिनिमाइज करने के लिए आइसोनियाजिड के साथ विटामिन बी सिक्स जिसको पायरिडॉक्सिन बोलते हैं वो देते हैं। ओके, नेक्स्ट तो क्वेश्चन किसी भी टाइप से आ सकता है कि आइसोनियाजिड के साथ कौन सा विटामिन देंगे, या फिर आइसोनियाजिड जो है ये क्या कोज करा देती है, मतलब किसी भी टाइप से आपको आ सकता है क्वेश्चन। तो आपको ये बेसिक पता होना चाहिए कि पायरिडोक्सिन देते हैं आइसोनियाजिड के साथ पेरिफेरल न्यूरोपैथी को न्यूरोपैथी को प्रिवेंट करने के लिए। ओके, जैसे acid resistant and penicillinase resistant penicillin आपका क्लोक्सासिलिन होता है। Next bioavailability of drug by which route reaches hundred percent, IV route से ड्रग देते हैं तो बायो अवेलेबिलिटी कितनी होती है, हंड्रेड परसेंट। नेक्स्ट है VDRL test is associated with, तो सिफिलिस के लिए होता है VDRL test. Next long acting insulin की प्रिपरेशंस में कौन सी आती हैं, ग्लार्गिन आती है, डेटिमर आती है, डी ग्लूडैक आती है। ओके, ये क्या लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन प्रिपरेशंस हैं। Next who first showed the complete pathway of blood circulation, ये होता है विलियम हार्वे का नाम पढ़ते हैं आप लोग। Next complete drug elimination occur usually after, देखिए जो कंप्लीट जो ड्रग का एलिमिनेशन होता है तो ये होता है कंप्लीट ड्रग एलिमिनेशन जो होता है आपका फाइव हाफ लाइफ के बाद होता है। ओके, अभी एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। क्वेश्चन है आपका sugar formed as a result of sucrose digestion are, options देख लीजिए फ्रक्टोज एंड ग्लूकोज, और इसमें maltose and glucose, glucose and glucose, none of the above. ठीक है, सुक्रोज जो है आपको पता है डाइसैकेराइड है, है ना, और दो मोनोसैकेराइड से मिलके बना होता है ये, तो आपको बताना है कौन कौन से दो मोनोसैकेराइड जिनसे सुक्रोज मिलके बना होता है। ओके, ये आपका क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो उसे लाइक करना, शेयर करना, और चैनल पे नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.